नमस्कार, हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ दोस्तो अगर आप भी HPLT कमिशन या LTE TET इसके साथी साथ PGT हिंदी की अगर तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाला लक्चर आपके लिए बहुत ज़ादा जरूरी है क्योंकि इस लक्चर में मैं आपको बताने वाला हूँ लगभग हिंदी के ऐसे 60 महत्वण प्रशनों के बारे में जो आपकी गद्य विधाओं से रिलेटिड रखे गए हैं और ऐसी प्रशन आपको पूछे जाने के संभावना जादातर रहती ही रहती हैं और इसमें चुनिंदा प्रशनों को रखा गया है जो प्रशन या तो कभी आपके लिए बनते हैं या इनके बनने की संभावना या कभी कबार इसको पहले आपको इस तरीके के प्रशन पूछे गए हैं हलां कि कुछ एक प्रशन आपको दिख रहे होंगे इसमें कि जो ऐसे प्रशन हैं जो कहीं न कहीं आपको ऐसे बन सकते हैं आगे आने वाले लक्चर में या जो पहले पूछ भी लिए गया है तो अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्ली प्रशन यहां पर रखा गया है अवस्था के अनुकरण को ही नाटक कहते हैं यह कथन किसका है तो यहां देखिए आपने देखा होगा नाटक हो गया निबंध हो गया इस तरीके के प्रशन आपको बहुत जादा पूछे जाते हैं नाटक और निबंधों के बारे में पाश 60 कोशन बनाने की कोशिश की है तो एक और मौतफोन चीज आपके लिए यह भी है कि अगर आप अभी तक हमारे जो एल्टी कमिशन के ग्रूप हमने स्टार्ट किया है निया बैच एल्टी कमिशन एल्टी टैट एंड पीजीटी हिंदी के लिए जो लाइव क्लासिस वाले है हमारे lectures होने जा रहे हैं उसके लिए अगर आपने अभी तक खुद को enroll नहीं किया है तो आप उसमें भी हमारे साथ जुड सकते हैं नीचे WhatsApp आपका number जो है description में आपको मिल जाएगा तो आप वहां से हमारे साथ WhatsApp में contact करके आगे आने वाले जितने भी हमारे जो यह तीन नाटक कहते हैं यह किसका कथन है तो यह कथन है आपका धनन जय का विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा राइट अंसर होगा हलांकि जो आपके पास्चाते चिंतक और भाते जो चिंतक रहे हैं उन सब ने क्या कहा कि जो नाटक है यह क्या आपका विश्रिश परिस्तितियो नहीं होगा ये चीज आपने ध्यान रखनी है अनुकर्ण वैसे सब ने माना है विशेश तोर पर यहां पूछी गई जो पंक्ती है इसको आपने ध्यान रखना है कि अवस्था के अनुकर्ण को नाटक कहा है धननजय ने धननजय के प्रसिद रचना रही दश रूपक उसके बारे में भी आपको याद रखना है चलिए नेक्स प्रशन देखिए नाटक को पंचम वेद किस ने कहा है तो इस वाले प्रशन का उत्तर तो बंद आंखों से सब लोग देते हैं और ये प्रशन बार बार रिपीट होता रहता है इसलिए यहां पर इस प्रशन को रखा गय हैं लगातार एल्टी का मिशन के परिक्षा में आपने देखा होगा इससे पहले पूछा गया था कि नाटक क्या है वो आपके मृत्वीरों की पूझा से उसका जनम हुआ तो ये रिजले ने कहा था लास नाइम पूछा गया था और पीशेल ने क्या माना कि ये कटकुतलिय कहां से हुआ है लोग प्रिय स्वांगों से हुआ है ये चीज आपने फोकस इनके बारे में करनी है इंपॉर्टन चीज है राइट अंसर होगा आपका प्रोफेसर को ने तो पाश्चाते चिंतक नाटकों के बारे में क्या कहते हैं इसको आप ध्यान रखिए अभी आप दे घ्याता को देखिए भारतमुनि की देख्रेक में सरवप्रत्तम क किस नाटक का अभिनय किया गया तो भारतमुनि के देख्रेक में सबसे पहला नाटक जो अभीनीत किया था ये था आपका अमरित-म LP arguably के अगर हम बात करें कि नाक का प्रवर्तन किसने किया था तो ब्रह्म नहीं जो देवताओं के आगरह पर किया था नाटक का या यहों कहें आपके नाटेर का उन्होंने एक तरीके से इसको प्रवर्तन किया था उन्होंने चारों वेदों से कुछ-कुछ चीज़ें ली थी, इनके बारे में आप मुझे comment section में जाकर बता सकते हैं कि किस वेद से उन्होंने कौन सी चीज़ ली थी, important question है ये वाला भी, किसे संगीत लिया, किसे आपका दूसरी चीज़ें उन्होंने ली, ये चीज़ आपको स्थापना की गई थी, ठीक है, तो ये भी आपको दियान रखना है, हलांकि 1786 में रंगमंच only था, यहां पर सही तरीके से अगर थीटर की बात की जाए, तो ये 1777 ही होगा सही अंसर, next से दिखिए पाश्चाते दिश्टी से नाटक के अंग कितने हैं, तो पाश्चाते दि दिश्टी से नाटक के कितने अंग हैं, तो ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है, important चीज़ें देखना, अरस्तुने आपके जो विशादान्त नाटक हैं, उनके भी ये 6 अंग ही रखे हैं, और किस ने ये 5 माने हैं, ये भी आप मुझे comment section में जाकर बता सकते हैं, पा आर्ति का विशास्तर के धार पर नाटक के कितने अंग हैं, ये आप मुझे बता सकते हैं, comment section में जाके, और आपके लिए भी ये प्रशन बन सकता है, next question है, संकलन त्रई में शामिल नहीं है, most important question, जब भी आप नाटक के बारे में पढ़ेंगे, संकलन त्रई से related आपको जर मिल नहीं है, इसमें आता आपका स्थान, काल और कार्य, ये तीन चीज़ें आती हैं, संकलन त्रई के अंतरगत, इनको आप याद रख लीजिए, important है ये वाला प्रशन भी, और ये वाला प्रशन दोस्तों, अगर आपको अच्छा लग रहा है हमारा प्रयास, तो प्लीज वीडियो को शेर कर दीजिए, एंड लाइक करना बिल्कुल भी न बोलें, क्योंकि ऐसा कॉंटेंट आपको हिंदी साहीते वारता चैनल में मिलता रहता है, नेक्स प्रशन यहाँ पर आठों प्रशन देखिए, अभीनेता की दिश्टी से प्रसाद का अपिक शकृत सफल न नाटक है, जिसको हम अभीनीत कर सकते हैं, बाकी नाटकों की अपिक्षा, तो विकल्प नमबर 3 है, देखिए, द्रुब स्वामिनी, इसको आपने ध्यान रखना है, द्रुब स्वामिनी इनका जो प्रसिद नाटक रहा है, उसको हम मानते हैं कि अभीनेता के दिश्टी से यह अपिक्षक्रित सफल नाटक है, उनके और नाटकों की अपिक्षा, और जैशेंकर प्रसाद कैसे नाटक कार रहे हैं, इसके बारे में आपको बताना है, कॉमेंट सेक्शन में, चलिए, नेक्स प्रशन है, अगला, यहाँ पर देखी गया रहा है, प्रसाद यूगीन न मिलते हैं कि कौन सा किस यूग का कहानिकार है, नाटकार है, या फिर किसका समय कवधा, तो यहाँ पर प्रसाद यूगीन जो नहीं थे देखी, यह है विश्नु प्रभाकर, यह आते हैं आपके समकाले इन में, ठीक है, यह चीज़ आपने द्यान रखनी है, इंपोर्टन है प्रसाद यूग में लिखना शुरू कर दिया था, हालां कि यह बाद में भी उसके बाद लिखते रहे प्रसाद उत्तर में भी, लेकिन आएंगे यह किसमें प्रसाद यूगीन नाटक कारों में, अगला प्रशन है दस्वा प्रशन, अंधा यूग नाटक किस महाभारत के पात्र को केंद्र बनाकर लिखा गया है, इंपोर्टन्ट है अंधा यूग भी, अंधा यूग की रशनकार, अब सब लोग जानते हैं धरम विर भारती की बहुत ही प्रसिद कृती है, नाटक जो इनका कृती मानी जाती है इसको, गीती नाटक एंड इसमें पांच अंख है और साथी साथ आपको इसका प्रकाशन वर्ष भी याद रखना है कि कब इसकी रचना हुई थी और महाभारत के जो अठार में दिन की कता है, इसमें जिक्र किया गया है, या आपको ऐसे भी प्रशन पूछा जा सकता है कि महाभारत की प्रिष्ट भूमी पर अधारित है ये अंधायोग ठीक है, ये वाला प्रशन भी आपको ध्यान रखना है और इसके केंदर में जो है वो है अश्वत्हामा, विकल्प नंबर ये इसका सही आंसर होगा, चलिए, नेक्स प्रशन देखिए, अठारा सो इक्यासी में भारतेंदू ने किस प्रसिध धनात्यकृति की तो एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है, कि जो भी प्रमुख प्रमुख रचनाकार हैं, उनके जो रचनाएं हैं, प्रसिध रचनाएं, उनके प्रकाशन वर्श जरूर याद रख लिजे, आपका प्रेम चंद हो गया, उनके प्रसिध उपर नियासों को पड़ डालिए, एंड ऐसे ही आपको मैथली शरनगुपत हो गया, उनके रचनाओं का प्रकाशन वर्श भी पूछ जाता है, प्रमुख जो रचनाकार रहे हैं, जैसे आपका ये क्या नाम है, उनका आपके दिनकर हो गया, उनका जनम वर्श पूछा जा सकता है, ऐसे जो इंपोर्टन जैस इनका क्या है, लास्य रूपक है, जिसको नाट्यरासक के नाम से भी जाना जाता है, और ये किसके अंतरगत आता है, देखिए, लास्य रूपक ये आता है आपका जो उप रूपक है, उप रूपक के कितने भेद हैं, रूपक के कितने भेद हैं, ये चीज आप मुझे कमें नाटी का मानी जाती है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, क्यूंकि जो आपके भारतेंदू हरिशंद्र हैं, इनके नाटकों के प्रकारों से रिलेटेड प्रशन भी बनता है, तो सारे के सारे इनके कैसे नाटक हैं, मौलिक नाटक हैं, ये चीज़ भी ध्यान देखते हैं अशोक, सन्यासी, सिंदूर की होली किसकी नाटे रचनाए हैं तो यहाँ पर देखिए लक्ष्मी नारायन मिश्र, लक्ष्मी नारायन लाल, लक्ष्मी कांत वर्मा तीनों नाटक कार रहे हैं हमारे काम के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है लक्ष्मी नारायन लाल यहाँ पर इसका अंसर भी क्या है लक्षमी नरायन मिश्र है इन्हों लेकि अश्योक, सन्यासी, सिंदूर की होली, राजयोग, इत्यादी, इत्यादी ये इनकी रचनाय रही है इसके अलावा लक्षमी नरायन लाल ने सबसे ज़्यादा नाटक लिखे हैं ये प्रशन ऐ लक्षमी कांत पर्मा इतना जरूरी नहीं है बाकियों को आप देख लेना कि कौन सी रचने इनोंने लिखी है नेक्स आता है देखिए तीन अपाहीज किस प्रकार की रचना है तो तीन अपाहीज आपका जो नाटक से रिलेटिड है देखिए आपको पहला प्रशन तो यही पूछा जा सकता है कि तीन अपाहीज शीर्शक से किस ने रचना रची है या फिर आपको पूछा जा सकता है कि तीन अपाहीज जो कृती है यह किस प्रकार की कृती है इस तरीके से आपको प्रशन पूछा जा सकता है तो यह चीज आपने ध्यान रखनी है कि जो तीन अपा नाटक है, इनके कितने अबस वर नाटक हैं, इसके अलावा इन्हों ने लिखे आपका लोटन और तीसरा था, खोए हुए की तलाश, यह तीन नों लिखे थे लेकिन जो तीन अपाहिज है इनका, यह सबसे पहले किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ था, 1966 में आपकी जो कलपन गुंजती हैं इस नाटक के लेखक कौन रहे हैं गातियां गुंजती हैं जो नाटक है देखिए यह है शिपरसाद सिंग का इंपॉर्टन नाटक है इसको भी ध्यान रखना है रामेश उर प्रेम इन्होंने लोमड वेश लिखा रमेश उपाध्याय ने पेपर वेट नामक आ प्रिथु और शुक्राचारे रहे हैं तो पात्रों से रिलेटिड प्रशन भी नाटकों से पूछा जाता है देखिए नाटक से यह प्लेटिड प्रशन जादा बनेंगे पहला प्लशन आपको पूछे जाएगा कि नाटक के बारे में कौन-कौन से विद्वानों के क्या-क या मत हैं दूसरा प्रशन पूछ जाएगा कि प्रिसीद नाटक के नाटकार कौन से हैं ठीक है फिर नाटक में कौन-कौन सी चीज़ें आती है नाटक के तत्यों की बात कि नाटक के अंगों की बात की है ना ये प्रशन भी दूसरे नमबर पर हो सकता है और नाटक कार का कौन से रहे हैं और एक और प्रशन बनता है कि समवाद भी कई पर पूछ लिए जाते हैं तो वो भी आपने ध्यान रखने हैं यहाँ पर प्रितु और शुक्राचारे यह रहे आपके पहला राजा पहला राजा जो जगदीश चंदर मातु रह देखिए उनका प्रसिद्ध न प्रोणाचारे जिसमें दो कथाएं सामनांतर चलती रहती हैं महाभारत की कथा और अरविंद की कथा तो इसका प्रमुक जो पात्र रहा है अरविंद कुनार्क का प्रसिद्ध पात्र कौन सा था यह मुझे आप कोमेंट सेक्षन में जाकर बता सकते हैं नेक्स्ट वशन है गोपाल राम गहमरी जासुसी उपन्यास कारते बिंदावन लाल भरमा एतिहासिक प्रेमचंद कैसे उपन्यास कारते यह आप मुझे कमेंट सेक्षन में जाकर बताईए क्योंकि प्रेमचंद पहुत ही जाधा महत्वपूर्ण है और इनसे ये वाला प्रशन पूछा जाता रहा है नेक्स प्रेमचंद आता है वशाली की नगरवदू हम सब लोग जानते हैं यह इनका उपन्यास है किसका उपन्यास है यह आपके अचारे चतुर सेन शास्त्री का प्रसिद उपन्यास यहाँ पर आएगा प्रेमचंद ठीक है अगले प्रशन में देखिए प्रेमच की जो कथा है वो किस पर अधारित है यह चीज भी आपको ध्यान में रखनी है सीवा सदन बजारी हुस्न के नाम से जाना जाता है इसको आपने ध्यान रखना है सीवा सदन कैसी कृति एइनकी प्रोड कर्ति मानी जाती है अnhड़ गवन गवन में जो मध्यवद्गी किसान ह या मदेवर्गी जो परिवार है उसका किसान का नहीं मदेवर्गी परिवार का इसमें जिक्र मिलता है जो अभूशन प्रियता हिस्त्री की उसको दिखाया गया है जालपा के माध्यम से रंग भूमी में महाजनी सबैता को दिखाया गया है और सेवा सदर में वैश्य जीवन पर आधारित यह रखा गया है इनका उपन्यास ठीक है तो यह चीज भी आपको ध्यान में रखनी है थोड़ी थोड़ी नेक्स है आखिरी दाओं भूले बिस्रे चित्र वत्थके पाओं किसके उपन्यास है तो यह भगवती चरण वर्मा के बाकियों के जो यहां पर है वो जरूरी है पढ़ना क्योंकि प्रिवियस एर पर आगर आगर आप दे रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि पिछली बार जो प्रशन पूछा गया था इस बार भी वो पूछी जाएगा इस बार हो सकता है आपको जो विकल्पों से कुछ चीज है पूछी जाए तो वो प्रेमचन के किस उपन्यास का उर्दू नाम चौगाने हस्ती है तो ये प्रशन भी प्रेमचन से रिलेटेड जरूर बनता है कि उनके कुछ उपन्यास रहे हैं उन उपन्यासों के उर्दू नाम भी रहे हैं रंग भूमी ही ऐसा उपन्यास है जिसको चौगाने हस्ती के न से रखा गया था पहले ठीक है मानस का हंस अमरितलाल नागर की प्रसिद ग्रिती है इसको भी ध्यान रखिए 1970 था इसका प्रकाशन वर्ष ये भी आपको पूछा जा सकता है और इसमें जो आपके तुलसी दास्ते उनके जीवन पर अधारी थी ये उपन्यास लिखा गया है मे क्मेंट सक्षन में जाकर आप बता सकते हैं लेकिन सर्वमाने जो मत है वो मेला आंचल की और जाता है तो इसमें थी मेरी गंज गाउं की कथा एंड शिवपाल गंज ये हम सब लोग जानते हैं कि ये रहा आपका ये क्या नाम था उसका शिवपाल गंज रहा आपका राग दरबारी से इंपोर्टन है देखना परानपूर भी इंपोर्टन है पनिश्वन रात्रेणू का ही उपन्यास है जहां पर परानपूर की घटना या परानपूर का जो पुरा परिवेश है वो दिखाया गया है इसके बारे में आप मुझे कमेंट सक्षिन में जाकर बता सकत वे दिन निर्मल वर्मा की किस विदा की रचना है तो यहां पर देखिए वे दिन जो है निर्मल वर्मा का पहला ही उपन्यास है उपन्यास कहीं भी विकल्प में नहीं है तो विकल्प नमबर डी इसका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा और इसमें इसकी जो प्रिष्ट भूम और यात्रा वृतांद भी नोंने लिखा है नेक्स आता है देखे रानी नागफनी की कहानी किसकी कृती है तो ये है आपके हरी शंकर परसाई की का जो उपन्यासिक कृती ठीक है अमरित रहा है नागफनी का देश इंपोर्टन चीज है ये भी दोनों को इधर उधर नहीं करन ये ये भी इंपोर्टन है इनको आपको त्यान में रखना है अजय और शकुन ही हम सब लोग जानते हैं आपने अपने पाठेकरम में पढ़ा होगा मैक्सिमम विशव विद्यालियों और कॉलिजिज के पाठेकरम में ये वाला उपन्यास जो शामिल किया गया है मनोवेग् जिम्ब नामक उपन्यास के लेखक कौन है तो जितने भी यहां पर लेखक रहे हैं ये सब के सब क्या है आपके दलित लेखक है और हेंडी भी लिगा था एस आर हर नोट ने हीमाचल से संबंदित हैं ये राइटर ठीक है दलित लेखक है तो ये चीज़ भी आपको ध्यान म इंकी मेरी पतनी और भेडिया, इंकी मेरी पतनी और भेडिया, तो वो चीज़ आपने ध्यान में रखनी है इनके बारे में, नेक्स आता है देखिए विभाजन समस्या पर आधारित उपन्यास कौन सा नहीं है, तो ये है आखरी कलाम, ऐसा प्रशन आपको जरूर पुछ जात है देश की विभाजन पर आधारित जो उपन्यास है, आधा गाउ, राही मासूम, रजा का है, इसके लावा जूठा सच, ये आपका यश्पाल का है, तमस भीशम साहनी का है, तो ये तीनों के तीनों उपन्यास हैं, जो देश विभाजन की समस्या पर आधारित, लेकिन अखरी कलाम शीर्चक से कावे रचना किसने रची है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, अगला प्रशना आता देखिए भागेवती का प्रकाशन वर्ष क्या है, तो ये जो पहले उपन्यास से देखना, प्रारंबिक उपन्यास, इन से या तो ऐसा प कौन थे, एंड दूसरा प्रशन आपको ऐसा बनता है कि इनका जो प्रकाशन वर्ष है, जो इस देखिए का प्रशन पूछे जाएगा, तो यहां पर भागेवती का पूछा गया है, श्रद्धराम फिलॉरी का है, 1877, और इसको हिंदी का पहला उपन्यास किसने माना, विज पूण करती रही है, रागदरबारी, उसके बारे में हम सब लोग जानते हैं, यहां पर श्रीदर पाठक, यह आपके कविता रचते हैं, कवी हैं, और श्रीकांत परमाम ने भी अपना कावेरजादतर रचा है, ठीक है, तो यह दोनों तो बिल्कुल भी विकल्प में नहीं होने थे, सही आंसर था, आपका श्रीलाल शुकल, चलिए, नेक्स परशन दिखते हैं, कौन सी कहानी अंतिम नहीं है, सालवती, आपके प्रसाद की अंतिम कहानी है, कफन, किसकी अंतिम कहानी है, प्रेमचन की अंतिम कहानी है, और जो सुख में जीवन है, यह आपका क्या हो है most important है यह वाली रचना भी इसके लाबा अजे ए खंडे अहर है उनकी कुछ और चीज़े हैं तो उनको भी आप एक बार जरूर देखे जाए यह important है यहाँ पर जितनी भी आपके writer रखे गए हैं समनांतर कहानी के प्रवर्तक तो समांतर कहानी के प्रवर्तक रहे आपके कमलेश्वर यह चीज़ ध्यान रखनी है इन तीनों ने मिलकर क्या लिखा तीनों ने लिखा नहीं किस अंदोलन का प्रवर्तन किया था जो कहानी अंदोलन रहे हैं वहाँ से भी एक प्रवर्तन बनता है तो उनको भी देखिए समांतर कहानी हो गया आपका सचेतन कहानी हो गया सक्रिय कहानी हो गया सहच कहानी हो गया इसके प्रवर्तक कौन रहे हैं यह चीज़ आपको definitely पूछी जा सकती है यहाँ पर समांतर कहानी इसी इनकी कुछ एक कहानिया है और तीसरी कसम very very important ये भी पूछ जाती है शेखर जोशी की दाजीव important है अमरकांद की डिप्टी कलक्टरी दोफेहर का भोजन important है है तो उनको भी आपने देखना है ये भी पूछ जाते रहे हैं परिक्षा में नेक्स टे दिखिए एक प्लेट सैलाब किसकी रचना है तो ये बहुत ही मौतवपुन कृती है ये है मन्नु बंडारी की मन्नु बंडारी की जो दूसरी कृती रही यही सच है उशा प्रियमदा प्रसिद्ध कहानी पूछ जाते हैं की वापसी इसको आपने देख लेना है मृ पूछी जाती है ज्यान रंजन की एक most important कहानी है पिता निर्मल वर्मा की भी एक कहानी रही है जिससे हम मानते हैं नई कहानी के शुरुआत हुई थी उसके बारे में comment section में जाकर आप मुझे बता सकते हैं बहुत ही प्रसिद कहानी है ये next जे दिखिए नई कहानी अंदोलन से अंदोलन चले इसके बारे में भी आपको पताना चाहिए नई कहान या समकालिन कहानी को लिख करके next दिखिए फनिश्वनाथ रेणू और इस दिखिए का प्रशन भी आपको एक बनता है एक दो प्रशन ऐसे पूछी जाते हैं जो आपके प्रसिद राइटर रहे हैं उन पर मैतली शरण गुप्त रहे 1908 में आपका दिनकर का जनम हुआ है next है नूरे शमी किस कहानी के पात्र माने जाते हैं तो ये रहे आपके इदगा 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 इंप्रसिद पात्र है उनको भी याद रखना है पूस की रात के आप पात्र मुझे बता सकते हैं next है कहानी चोटे मुहूं बड़ी बात करती हैं कहानीों के संदर में भी देखी बहुत सारी चीज़ें हैं मतलब आपके राइटरों के कथन हैं वो भी याद रखने हैं तो ये कहा था डॉक्टर नामवर सिंग ने नामवर सिंग रहे आपके प्रगतिवादी लेकक या प्रसिद नाम रहे हैं डॉक्तर नामवर सिंग का प्रेम चन ने माना कि जो आपकी कहानी होती है उसका जो कथानक है वो किसी जो आपका मनवे ज्यानिक सत्य पर आधारित होना चाहिए तो ये प्रेम चन ने इस तरीके से कुछ बात कही है वो भी आपने पर जरूर देखनी है हरीवश राय बच्चन ने डाइरी शीर्शक दिया था अपनी जो डाइरी को दिया था प्रवासिय की डाइरी नाम बाकी जो ये नाम है इनको आपने जरूर देखना है डाइरी शैली से यहां पर प्रशन रखा गया है देखिए हर एक विधा से आपको प्रशन पूचे जाते हैं ये चीज़ भी ध्यान रखनी है तो यहां पर जो सैलानी की डाइरी थी ये किसकी है ज्यादा अपनी कम पराई ये किसकी है इसके बारे में भी आप जरूर पढ़के जाए हो सकता है आपको पूचा जाए ये वाले प्रशन भी नेक्स आता है वट पीपल के रशन के इर्द गिद ये चीज़ आपने द्यान रखनी है और अगर मैं कुछ गलत हूँ तो आप इसको करक्ट कर सकते हैं देख लेना इनको भी एक बार जाके मतलब हर एक वीधा से प्रशन आपको यहां पर रखे गए हैं यही चीज़ आपको पेपर में भी पूची जाती है कि हर एक वीधा से आपको कुछ ना कुछ प्रशन जरूर दिखेंगे जुलूस रुका है तो यह है आपका रिपोर्टाज देखिए आपको ऐसा भी पूच्छा जाता है कि जुलूस रुका है किस वीधा की रचना है यह है आपकी रिपोर्टाज की और रिपोर्टाज विवे उसमें ये पूछा गया है, है ना, तो फणिश्वनात रेवनों से रिएटर प्रशन बनता है, नेक्स प्रशने रेखिए, हिंदी में प्रत्थम रिपोर्टाज कौन सा रहा है, तो हिंदी का जो प्रत्थम रिपोर्टाज, शिवदान सिंग चोहान, ये नाम आपने सुना हो शिवदान सिंग चोहान, इसको आपने ध्यान रखना है, इन्होंने लिखा था पहला, और ये था आपका लक्षमी पुरा, most important है, आपका रिपोर्टाज, नेक्स आता है, देखिए, नंगा तलाई का गाउं किस विधा की रचना है, तो ये संस्मारना आत्मक रचना है, दुश्मन, तो मंटो मेरा दुश्मन, ये रहा उपेंदरनात अश्क की प्रसिद रचना, ठीक है, चलिए, नेक्स देखते हैं, महादेवी वर्मा के प्रसिद रेखा चित्र, मेरा परिवार का प्रकाशन वर्ष, क्या है, ये है आपका 1972, याद रखना है, आपने मेरा परि कोशिश कीजिए, उन प्रशनों को डोडने की, और उन प्रशनों को जानने की, अगर आपको पता है, तो अच्छी वाते नहीं पता है, तो फिर आप को मेंट सक्षन में जाकर बता सकते हैं, आखरी चट्टान तक ये रहा आपका, यात्रा वरितान्त का सुत्रपात किस ने जात्रा, इसको याद रखने की एक सिंपल से ट्रिक है, उसको भी आप बना सकते हैं, अपने हिसाब से किसी भी तरीके की, शिखर से सागर तक में किस की जीवनी है, यहाँ पर देखिए, शिखर से सागर तक में पूछा गया है, कि इस में किस की जीवनी को रखा गया है, इ इन्होंने अपने पीता के लिए लिखी थी प्रेमचंद के लिए प्रेमचंद का जो मूल नाम था वो क्या था इसके बारे में भी आपको यान रखना है यह ना तो इन्होंने प्रेमचंद के लिखी कलम का सिपाही शिवरानी देवी ने लिखी प्रेमचंद घर में और मदन गूपाल ने लिकिती, कलम का मजदूर, ठीक है, इंपॉर्टन है ये वाला प्रशन भी, इसको भी ध्यान में रखना है, जुठन का प्रकाशन वर्श क्या है, तो जुठन का प्रकाशन वर्शता उनिस संतानुए, और जुठन किस विदाकी रशना है, यह आतमकता, और कैसी ये भी आपके लिए important प्रशन परनता है दलित आत्मकता लेखक नहीं है तो यहाँ पर देखिए तूलसी दास लिखा गया है अगर यहाँ पर तूलसी राम होता तब ये प्रशन ठीक हो जाना था इसका जो सही आंसर होगा वो होगा तूलसी दास माता प्रसाद गुप्त ने जॉंप्टी से राजभवन लिखा है इनकद जो दलित आत्मकता रही है धरमवीर की मेरी पत्नी और बेडिया आत्मकता है रूप नराइन सोनकर इन्होंने नागवनी नाम से अपने आत्मकता लिखी है तो ये चीज़ आपने ज्यान रखनी है रूप नराइन सोनकर का एक प्रसिद उपन्यास भी रहा है सुर्दान ठीक है उसको भी याद रखिए नेक्स प्रशन आता है देखिए देहरी भई विदेश में 20 लेकिकाओं की आत्मकताओं का संपादन किस ने किया देखिए एक प्रशन तो पूछ जा सकता है कि देरी भई विदेश में कितनी लेकिकाओं है 20 लेकिकाओं और उसमें उनकी आत्मकताओं रखिगी या कहानिया तो यहाँ पर प्रशन है आतम कथाओं तूसरा प्रशन तीसरा किस ने इसका संपादन किया राजेंदर यादव इंपोर्टेंट प्रशन है न क्या रखना है और कमलेशोर ने बारा लिखकों को रखकर उनकी आतम कथाओं का संकलन किया था गर्दिश के दिन शीर्शक से यह भी आपको ध्यान में रखनी है हो सकता है यह चीज़ भी पूछी जाए राजेंदर यादव की आतम कथा का शीर्शक क्या है तो राजेंदर यादव की आतम कथा का शीर्शक है मुड़ मुड़ कर देखता हूँ जो टुकड़े टुकड़े दासना है यह है अमरितलाल आपका जो UGC net में भी इस रचनाकार को पूछा जाता रहा है, है ना, यहाँ पर कई बार जैसे अगर आप PGT की परिक्षा देने जा रहे हैं, तो इनको क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है, सबसे पहले आती है क्या भूलूं, क्या याद करूं, उसके बाद आए पहला कौन सा है, दूसरा कौन सा है, ऐसा प्रशन भी बन सकता है, यहाँ पर पूछा गया था प्रत्थम भाग, तो यह है क्या भूलूं, क्या याद करूं, नेक्स से दिखिए बनारसिदास जैन ने किस भाशा में अपनी आत्म कथा लिखी है, तो बनारसिदास जैन हम सब आतमकथा लेखी का कौन रही तो हिंदी की जो पहली आतमकथा लेखी का रही ये रही जानकी देवी बजाज इसको आपने याद अकना है मेरी जीवन यात्रा शीर्शक से इन्होंने अपनी आतमकथा लिखी थी इसके साथी साथ कृष्ण अगने हुटरी इनकी बहुती प्रसिद आत्मकता रही है जो अक्सर परिक्षा में पूछी जाती रही है तो उसे related प्रशन भी आपको बन सकता है तो कौन सा है वो इनकी आत्मकता का शीरशक ये आप मुझे comment section में जाकर बता सकते हैं तो ये थी आज के 60 प्रशन अगर आपको इन प्रशनों में कहीं भी कुछ भी doubt लगता है तो आप मुझे comment section में जाकर बता सकते हैं लास्ट में दोस्तों आपको ये बताना है कि आपको हमारा ये वीडियो आपको हमारा ये प्रियास कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल भी मत भूलिएगा करना तो फिर मिलेंगे नई उर्जा और नई स्पूर्टी के साथ तब तक के लिए मुझे दीजे इजाजत शुक्रिया जय हिंद जय भारत